नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। ISRO जल्द सार्वजनिक करेगा chandrayaan दो के आंकड़े। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने chandrayaan दो से मिलने वाले वैज्ञानिक आंकड़ों को वैश्विक उपयोग के लिए अक्टूबर तक जारी करने की बात कही है। बीते दिन भारत के इस दूसरे चंद्रयान मिशन के अंतर्गत अंतरिक्ष में प्रक्षेपण का एक साल पूरा हो गया है। ISRO ने बाहुबली नामक geosynchronous satellite launch vehicle M K I I I one के जरिए बाईस जुलाई दो हजार उन्नीस को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित दूसरे लॉन्च पैड से chandrayaan दो को अंतरिक्ष में भेजा था। ISRO ने बताया कि chandrayaan दो से व्यापक आंकड़े हासिल हुए। हालांकि chandrayaan दो द्वारा भेजे गए आंकड़ों को मार्च में आयोजित होने वाले वार्षिक चंद्रग्रह विज्ञान सम्मेलन में साझा किए जाने की योजना थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारणों से स्थगित कर दिया गया था। राम मंदिर के भूमि पूजन में रखी जाएगी चालीस किलो चांदी की ईंट। राम मंदिर निर्माण के लिए पांच अगस्त को भूमि पूजन करवाने का प्रस्ताव जारी किया गया है, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में इस कार्यक्रम का आयोजन करवाया जाना है, जिसके लिए तैयारियां जोर शोर से जारी है। वहीं भूमि पूजन करवाने की जिम्मेदारी उठा रहे ट्रस्ट के अध्यक्ष प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर काफी ज्यादा उत्साहित भी नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में उन्होंने बताया है कि भूमि पूजन और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस भूमि पूजन में शिरकत होने के वाकया को ध्यान में रखते हुए चालीस किलो की चांदी को रखकर प्रधानमंत्री का शुभारंभ करने वाले साढ़े तीन फीट अंदर रखी जाने वाली ईंट में नक्षत्रों के चिन्ह बने होंगे। मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार भूमि पूजन के अनुष्ठान को तीन अगस्त से शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए काशी के विद्वान पंडितों को बुलाया जाएगा। यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा ने Nepal में कंपन आने की जताई संभावना। Nepal में एक बार फिर से कंपन की संभावना जताई गई है। यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा के शोधकर्ताओं ने एक बार फिर से इसकी आशंका जताई है, जिन्हें Nepal में पेट्रोल की खोज के समय जमीन के अंदर से अलग अलग तरह की आवाजें सुनाई दी हैं। इन आवाजें को जमीन की परत और टेक्टोनिक प्लेट्स में लगातार हो रहे बदलाव के आधार पर इन शोधकर्ताओं ने यह दावा किया है कि कंपन के आने पर सबसे ज्यादा बुरी तरह से Nepal के दक्षिण पश्चिमी इलाके में बुरा प्रभाव देखने को मिल सकता है। मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार Nepal में आने वाले कंपन के लिए गंगा नदी के बहाव क्षेत्र के नीचे जमीन के अंदर होने वाले बदलाव प्रमुख जिम्मेदार होंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा के शोधकर्ताओं ने बताया कि उनकी टीम ने Nepal के जमीन के नीचे तेजी से हो रहे बदलाव को रिकॉर्ड किया है। यह बदलाव घनी आबादी वाले इलाकों को हिलाकर रखने वाले हैं। इंटरनेशनल फ्लाइट से राजधानी पहुंचने वाले सभी यात्रियों के लिए जारी की गई नई गाइडलाइन। इंटरनेशनल फ्लाइट की मदद से इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डे पर पहुंचने वाले सभी यात्रियों के लिए गृह मंत्रालय ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है, जिसके तहत अंतर्राष्ट्रीय उड़ान से दिल्ली हवाई अड्डे पर पहुंचने वाले लोगों का दिल्ली सरकार के लिए एक सेकेंडरी स्क्रीनिंग पोस्ट करवाया जाएगा, जिसके बाद ही अप्रूव्ड क्वारंटीन लोकेशन पर जाने की अनुमति मिलेगी। अगर यात्री दिल्ली एन सी आर में रहने की योजना बना रहे हैं तो हवाई अड्डे पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ान से पहुंचने वालों को अनिवार्य हेल्थ स्क्रीन की प्रक्रिया से गुजरना होगा, जिसमें हवाई अड्डे के स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा प्राथमिक जांच शामिल होगी। दिल्ली हवाई अड्डे पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ान से पहुंचने वाले यात्रियों को अपने खर्च पर सात दिन तक क्वारंटाइन में रहना होगा और अगले सात दिन होम क्वारंटाइन में रहना भी अनिवार्य होगा।
पाकिस्तान ने पबजी के बाद बीगो ऐप पर लगाया प्रतिबंध। पाकिस्तान ने हाल ही में पबजी पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया था, जिसके बाद पाकिस्तान ने बीगो ऐप पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। इतना ही नहीं, पाकिस्तान ने टिकटॉक को आखिरी चेतावनी दे दी है। मिली जानकारी के अनुसार पाकिस्तान दूरसंचार प्राधिकरण ने ऑनलाइन गेम पबजी पर बैन लगाने के बाद देश में live streaming application Bigo live पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। पाकिस्तान दूरसंचार प्राधिकरण ने अनैतिक सामग्री को लेकर सोशल मीडिया एप्लीकेशन टिकटॉक को आखिरी चेतावनी भी जारी कर दी है। पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी की तरफ से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि समाज के अलग अलग वर्गों में शिकायत मिली थी, इसके बाद इस पर बैन लगाया गया है और टिकटॉक को चेतावनी दे दी गई है। पश्चिम बंगाल चुनाव के लिए Mamta Banerjee ने शुरू की तैयारी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee ने दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। इतना ही नहीं, बीते दिन मुख्यमंत्री Mamta Banerjee ने नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाले भाजपा सरकार को निशाने पर भी लिया है और कहा है कि केंद्र सरकार ने बंगाल को नजरअंदाज किया है और राज्य को कोई सुविधा मुहैया नहीं करवाई गई है। मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार बनर्जी ने इक्कीस जुलाई को वर्चुअल सभा को संबोधित करने के दौरान कहा कि वे राजनीति का गंदा खेल खेल रहे हैं। भाजपा बंगाल को तोड़ने की कोशिश कर रही है। केंद्र ने हमें कुछ भी नहीं दिया है। भाजपा अलग अलग राज्यों में सरकार गिराने के लिए विधायकों की खरीद फरोख्त में भी लगी हुई है। इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने अपने सभी पार्टी सदस्यों के साथ मिलकर भाजपा को हराने की प्रतिज्ञा ली है। IPL का आयोजन इस साल होगा यू ए ई में। कोविड उन्नीस के बढ़ते प्रभाव के कारण जहां हर साल IPL का आयोजन भारत में करवाया जाता था, वहीं इस साल इसका आयोजन यू ए ई में करवाया जाएगा। बी सी सी आई की तरफ से जारी किए गए हाल ही में बयान के अनुसार IPL के आयोजन का रास्ता साफ हो गया है, जिसके लिए बी सी सी आई ने भारत सरकार से भी संपर्क किया है। सरकार से अनुरोध किया गया है कि उन्हें यू ए ई में IPL के आयोजन की इजाजत दी जाए। मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार IPL चेयरमैन के हवाले से भारत सरकार को इस पूरे मुद्दे के लिए संपर्क साधा गया है। वहीं बी सी सी आई की तरफ से जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार IPL का आयोजन सितंबर से लेकर नवंबर के बीच में करवाया जा सकता है। भारत की तरफ से चीन को लगेगा एक और झटका। भारत चीन सीमा विवाद के बाद लगातार दोनों देश के बीच में तनाव की स्थिति बरकरार है। वहीं भारत हर संभव कोशिश करके चीन को व्यापारिक स्तर पर गिराने की जुगत में लगा हुआ है। कुछ समय पहले भारत द्वारा उनसठ चीनी ऐप्स पर बैन लगाए जाने के बाद मोदी सरकार ने अब चीन को एक और करारा झटका देने की तैयारी कर ली है। खबरों की माने तो इसी सप्ताह चीन को भारत ऐसा झटका देने वाला है जो पूरी तरीके से चीन को हिलाकर रख देगा। कारोबार के क्षेत्र में पिछले एक महीने में चीन को भारत कई करोड़ रुपए का झटका दे चुका है। इस बार केंद्र सरकार ने एक नई नीति को लागू कर दिया है। उसे लागू करने वाले भारत में इलेक्ट्रॉनिक कारोबार ठप होने की संभावना है। केंद्र सरकार ने इस नए नियम के अनुसार सभी विक्रेताओं के लिए अपने इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद पर कंट्री ऑफ ओरिजिन यानी कि जिस देश में वो प्रोडक्ट बना है उसका नाम देना अनिवार्य कर दिया है, जिसमें मौजूदा माहौल में उपभोक्ता नाम देकर खरीदने का मन बदल लेंगे। अमेरिका ने चीन को एक बार फिर से लिया आड़े हाथ। अमेरिका लगातार कोविड उन्नीस के बढ़ते प्रभाव के मुद्दे को लेकर सीमा विवाद तक चीन पर निशाना साधते आया है। इसी क्रम में अमेरिकी प्रतिनिधि सभा ने राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकरण अधिनियम में संशोधन को सर्वसम्मति से पारित भी कर दिया है, जिसने गलवान घाटी में भारत के खिलाफ चीन के कदम और दक्षिण चीन सागर जैसे विवादित क्षेत्रों के साथ ही आसपास भी चीन की बढ़ती क्षेत्रीय दबदबे पर निशाना साधा गया है, जिसके तहत भारतीय अमेरिकी सांसद के साथ मिलकर कांग्रेस सदस्य टीम ने एन डी ए संशोधन सोमवार को पेश किया है। दूसरी तरफ साफ तौर पर भारत चीन को वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास तनाव कम करने के लिए काम करने की नसीहत दे रहा है। वहीं इस पूरे मामले को ध्यान में रखते हुए अमेरिका ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन का फायदा उठाकर भारत के इस जमीन पर घुसने की चीन कोशिश करना चाह रहा है, मगर हम भारत के साथ मिलकर चीन की हर नापाक हरकत का जवाब पुरजोर तरीके। कश्मीर के उर्दू अखबार ने अखबार के साथ मुफ्त मास्क देना किया शुरू। कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में लोगों को जागरूक करने के लिए कश्मीर के उर्दू अखबार ने एक अनोखी पहल की है, जिसके तहत उर्दू अखबार रोशनी ने अपने पाठकों को मास्क पहनने के लिए प्रेरित करने का नया तरीका अपनाया है। कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में जहां घरों तक अखबार पहुंचाना भी इस वक्त में मुश्किल हो चला है, वहीं रोशनी अखबार ने अपने अखबार के साथ साथ लोगों को मास्क भी मुहैया करवाना शुरू कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार रोशनी अखबार में अखबार के साथ साथ बाकायदा मास्क भी लोगों तक पहुंचाने की मुहिम तेज की गई है। इतना ही नहीं, पेज पर दाएं साइड में उर्दू में लिखा है कि मास्क का इस्तेमाल जरूरी है। साथ ही बाएं साइड पेज पर प्लास्टिक के अंदर मास्क भी लगाया गया है। I T company अब इकतीस दिसंबर तक अपने कर्मचारियों को करवाएगी work from home. Covid nineteen के इस माहौल में कई कंपनियों ने सभी कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम का विकल्प दिया है ताकि सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन भी हो सके और काम भी बाधित ना हो। इसी क्रम में हाल ही में जारी किए गए जानकारी के अनुसार सरकार ने I T और बी पी ओ कंपनियों के लिए घर से काम करने के लिए जारी दिशा निर्देश को इकतीस दिसंबर तक बढ़ा दिया है। घर से काम करने की समय अवधि इकतीस जुलाई को समाप्त होनी थी, मगर कंपनी अपने कर्मचारियों को इस साल के अंत तक घर से काम करने की अनुमति देगी। इससे पहले सरकार ने जुलाई के अंत तक बढ़ा दिया था। दूरसंचार विभाग ने कहा है कि चिंता को देखते हुए काम के अन्य सेवा प्रदाताओं के लिए नए नियम और शर्त में छूट को इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस तक के लिए और बढ़ा दिया गया है। हरिवंश राय बच्चन की मधुशाला को पोलैंड यूनिवर्सिटी में किया गया पेश। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के पिता हरिवंश राय बच्चन की कविताएं भारत के पाठ्यक्रमों में शामिल तो हैं ही, अब पोलैंड की यूनिवर्सिटी में भी बिग बी के पिता और मशहूर कवि हरिवंश राय बच्चन की मधुशाला का पाठ करवाया गया है, जिसका वीडियो खुद अमिताभ बच्चन ने भी शेयर किया है। वीडियो शेयर करते हुए अमिताभ बच्चन लिखते हैं कि मेरी आंखें नम है। पोलैंड के एक यूनिवर्सिटी यूनेस्को ने सिटी ऑफ लिटरेचर अवार्ड से सम्मानित किया है। आज यहाँ बाबूजी की मधुशाला का पाठ हुआ, जिसे यूनिवर्सिटी के छात्रों ने छत पर चढ़कर सुनाते हुए मैसेज पास किया है कि व्रोकला बाबूजी का शहर है। आपको बता दें, इन दिनों Amitabh Bachchan covid nineteen positive पाए जाने के कारण अस्पताल में एडमिट है। समय समय पर वो अपने ट्विटर के माध्यम से फैंस से रूबरू होते रहते हैं और अपने स्वास्थ्य संबंधित जानकारी देते रहते हैं। Sachin Tendulkar को आउट देने वाले अंपायर डेरिल हार्पर ने अपने फैसले को बताया सही। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के एलीट पैनल के पूर्व अंपायर डेरिल हार्पर ने उन्नीस सौ निन्यानवे के एडिलेड टेस्ट मैच में Sachin Tendulkar के खिलाफ दिए अपने विवादास्पद फैसले का बचाव किया है। डेरिल हार्पर ने बताया है कि वो एक सही निर्णय था। ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज ग्लेन मैकग्रा के बाउंसर को छोड़ते समय Sachin Tendulkar नीचे झुके थे, लेकिन गेंद ज्यादा उठी नहीं। Sachin Tendulkar के कंधे से जा टकराई थी, जिस पर मैदानी अंपायर डेरिल हार्पर ने एल बी डब्ल्यू आउट दिया था। विवादास्पद फैसले को याद करते हुए उन्होंने कहा कि बीस साल बाद भी जब उस फैसले के बारे में सोचता हूं तो यह सही निर्णय लगता है। पूर्व अंपायर हार्पर ने आगे कहा कि Sachin Tendulkar के खिलाफ दिए गए उस फैसले के बारे में मैं हर दिन सोचता हूं, मैं ठीक से सो नहीं पाता हूं। हो सकता है कि उस बात को जानकर दुखी हो कि मुझे अभी भी इस फैसले पर गर्व है, क्योंकि मैंने जो चीजें देखी थी उसके बदौलत ही मैंने अपना फैसला सुनाया था। कपिल सिब्बल ने जावड़ेकर पर साधा निशाना। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने राहुल गांधी पर टिप्पणी करने के लिए केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर को निशाने पर लिया है और कहा है कि वे अपने कड़े शब्दों से प्रदूषण फैलाना बंद करें। उनका काम देश में प्रदूषण स्तर को कम करना है और वो ठीक से शासन करने पर ध्यान दें। सिब्बल ने कहा कि भाजपा को सरकार चलाने नहीं आती, लेकिन कड़े शब्दों का प्रयोग कर दूसरों पर निशाना साधना अच्छी तरीके से आता है। इसके लिए सिब्बल ने एक वीडियो संदेश भी जारी किया है और कहा है कि जावड़ेकर जी, आप देश के पर्यावरण मंत्री हैं, आपका काम प्रदूषण को रोकना है, लेकिन आप कड़े शब्दों का प्रयोग करके देश की राजनीति को प्रदूषित कर रहे हैं। आपको राहुल गांधी की आलोचना करने के बजाय कोविड नाइन्टीन के माहौल में देश के सामने उत्पन्न हुई परेशानियों का सामना करना चाहिए। एस जयशंकर ने विदेश नीति में पिछड़ने की बताई तीन वजह। भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बीते दिन भारत को विदेश नीति के क्षेत्र में किए गए संघर्ष को याद करते हुए तीन बड़ी वजह को जिम्मेदार ठहराया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि विदेश नीति को अतीत के तीन बड़े बोझ के कारण आर्थिक सुधार में देरी और परमाणु विकल्प संबंधी लंबी कवायद की वजह से पिछड़ेपन झेलने की बात कही है। उन्होंने अपने आने वाले किताब में इस बात का वर्णन भी किया है और लिखा है कि विश्व व्यवस्था में भारत ऊपर की ओर उठ रहा है, ऐसे में उसे अपने हितों को न सिर्फ स्पष्ट तथा देखना चाहिए बल्कि प्रभावी ढंग से संवाद भी करना चाहिए। मगर कहीं ना कहीं भारत की विदेश नीति अतीत के तीन बड़े बोझ को ढो रही है, जिसमें से एक उन्नीस सौ सैंतालीस का विभाजन है, दूसरा आर्थिक सुधार में देरी रही और तीसरा बोझ सुरक्षा के क्षेत्र में हुई देरी को उन्होंने बताया है। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में यू ए ई में I P L के आयोजन करवाने का फैसला कितना सही है, कितना नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।